तो हेलो नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 11 political science के मोस्ट वीवीआई वायरल एमसीक्यू प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, जो कि आज के एग्जाम में आने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ? तो ये आपका 1946 में संपन्न हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को अपनाया गया, तो भारतीय संविधान को किन के द्वारा अपनाया गया? तो ये संविधान सभा के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो ये आपका भाग तीन में वर्णित है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। और वर्तमान में कितने मौलिक अधिकार है? तो याद रखिएगा वर्तमान में छह मौलिक अधिकार है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों के संशोधन में कौन सक्षम है? तो इसमें संसद सक्षम है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि जो संविधान के द्वारा हमें छह मौलिक अधिकार प्राप्त है, इसमें कौन संशोधन कर सकता है? तो इसमें संसद के द्वारा संशोधन किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में मनोनयन करने का अधिकार किसको है? तो ये राष्ट्रीय अध्यक्ष को यानी कि राष्ट्रपति को। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में किनके चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? तो ये राष्ट्रपति के चुनाव में अपनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है ये जनता के द्वारा नहीं होता है, जनता के द्वारा जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं, जिसे सांसद हम लोग चुनते हैं, विधायक को चुनते हैं, तो उनके द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि साधारण बहुमत प्रतिनिधित्व व्यवस्था के लिए गलत कथन है। तो देखिए पहला ऑप्शन है कि यह प्रणाली अत्यंत सरल है, तो ये कथन आपका सही है। दूसरा ऑप्शन है कि इसमें विकल्प चुनने में कठिनाई नहीं होती, तो ये भी कथन सही है। तीसरा ऑप्शन है कि इसमें चुनाव परिणाम निकालने में कठिनाई नहीं होती, तो ये भी कथन सही है। चौथा ऑप्शन है कि यह प्रणाली बहुत खर्चीली है, तो ये कथन गलत है क्योंकि यह प्रणाली बहुत ही कम खर्चीली है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में किया गया है? तो ये संविधान के भाग पाँच में किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो ये भारत का राष्ट्रपति होता है, यानी देश का राष्ट्रपति होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? तो ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर पूछे कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है तो याद रखिएगा मुख्यमंत्री की नियुक्ति आपका राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। अगर पूछ दे कि राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, राष्ट्रपति की नियुक्ति आपका सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी कि सुप्रीम कोर्ट का जो आपका चीफ जस्टिस होता है, मुख्य न्यायाधीश होता है, उसके द्वारा राष्ट्रपति की नियुक्ति की जाती है। तो ध्यान रखिएगा तीनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति आपका राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति की नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा, और जो आपका मुख्यमंत्री होता है मुख्यमंत्री की नियुक्ति आपका राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो ये लोकसभा के उपाध्यक्ष को देता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लोकसभा उपाध्यक्ष को। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में किसी विधेयक को धन विधेयक कौन प्रमाणित करता है? यानी कि जब कोई भी विधेयक आपका संसद में पेश किया जाता है तो वो धन विधेयक है कि नहीं है तो ये कौन प्रमाणित करता है? तो ये आपका लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा प्रमाणित किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विधान परिषद के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं, यानी कि कितने वर्षों के लिए चुने जाते हैं? तो ये आपका छः वर्षों के लिए चुने जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए विधान परिषद के सदस्य आपका छः वर्ष के लिए और आपका राज्यसभा का जो सदस्य होता है ये भी आपका छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर पूछे कि विधानसभा, क्या पूछे, विधानसभा अतो लोकसभा, ये ध्यान रखिएगा, विधानसभा अतो लोकसभा पूछे तब क्या होगा, पाँच वर्ष होगा। अगर विधान परिषद अतो राज्यसभा पूछे तब आपका छः वर्ष होगा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? तो यह आपका निर्वाचन आयोग की देखरेख में होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? तो ये आपका सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट को प्राप्त है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में न्यायपालिका है, तो भारत में जो न्यायपालिका है ये स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी स्वतंत्र। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र ये आपका राष्ट्रपति को देता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति को। उसके बाद देखिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि संघ और राज्यों के विधायी संबंधों का संचालन किन सूचियों के आधार पर किया जाता है? तो ये आपका संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, इन तीनों सूचियों के आधार पर किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय ढांचा का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ये आपका कनाडा से लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर पूछे कि मौलिक अधिकार कौन से देश से लिया गया है, तो मौलिक अधिकार आपका अमेरिका से लिया गया है। अगर पूछे कि आपातकाल कहाँ से लिया गया है, तो आपातकाल आपका जर्मनी से लिया गया है, ध्यान रखिएगा। अगर पूछे कि प्रस्तावना कहाँ से लिया गया है, तो प्रस्तावना की भाषा आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सब सारा क्वेश्चन जो मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट आप सभी को बता रहा हूँ, ये सब सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो ये सारा पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ये आपका राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की कौन से भाग में इसका उल्लेख किया गया है? तो याद रखिएगा भाग नंबर चार में, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस संशोधन में पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया? तो ये आपका तिहत्तरवें संविधान संशोधन में ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन कब हुआ था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, लेकिन इसे लागू कब किया गया था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में इसे लागू किया गया था। देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन आपका उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, लेकिन लागू इसे उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है, अक्सर बच्चे इसमें फंसते हैं। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा? तो ये आपका बी आर अंबेडकर यानी कि भीमराव अंबेडकर ने कहा था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में है, तो ये किसमें है? ये आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व में है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है, तो इसे लोकसभा में भी लाया जा सकता है और राज्यसभा में भी लाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, या तो लोकसभा में और राज्यसभा में। देखिए कोई भी विधेयक को दोनों में से किसी एक सदन में पेश किया जा सकता है, लेकिन उस सदन में पास होने के बाद उसे दूसरा सदन में भेजा जाता है, फिर दूसरा सदन में पास होता है, फिर उसके बाद राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, राष्ट्रपति के साइन के बाद ही वह विधेयक आपका कानून बनता है। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा, मान के चलिए कोई भी विधेयक है, इसे लोकसभा में पेश किया गया, लोकसभा में पास होने के बाद उसे राज्यसभा में भेजा जाता है, राज्यसभा में पास होने के बाद उसे राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, फिर राष्ट्रपति उस पर साइन करते हैं, तभी वह कानून बनता है, ठीक है। तो कोई भी विधेयक को किसी एक सदन में पेश किया जा सकता है, लेकिन वह दोनों सदन में पास होने के बाद ही वह कानून बनता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि राजनेताओं के लिए राजनीति क्या है? तो राजनेताओं के लिए राजनीति आपका जनसेवा है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन राज्य शासन व सत्ता का अध्ययन करता है? तो ये राजनीतिक विज्ञान करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि सरकार की नीतियों से या सहमत होने पर क्या करनी चाहिए? तो जब हम सरकार की नीतियों से असहमत होते हैं तो क्या करते हैं? विरोध करते हैं, शांतिपूर्ण विरोध करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कि नीतियों को बदलने के लिए अपनी सरकार को राजी करने हेतु शांतिपूर्ण विरोध व प्रदर्शन करना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आजीविका पाना, ये आपका राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है। बाकी बात वोट देना, चुनाव में भाग लेना, सरकार को संवैधानिक तरीकों से बदलना, ये आपका राजनीतिक स्वतंत्रता है। ये आपका आजीविका पाना, ये आपका राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि कौन स्वतंत्रता की सुरक्षा नहीं देता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा राजनीतिक पार्टियां, ये आपका स्वतंत्रता की सुरक्षा नहीं देता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि व्यक्ति जो चाहे सो करे, उसके कार्यों पर कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। आप इस कथन को स्वतंत्रता के किस रूप में रखेंगे? तो इसे हम प्राकृतिक स्वतंत्रता में रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि फ्रांसीसी क्रांतिकारियों का क्या नारा था? तो फ्रांसीसी क्रांतिकारियों का नारा स्वतंत्रता भी था, समानता भी था और भाईचारा भी था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में असमानता नहीं है, तो भारत में किसकी असमानता नहीं है? तो देखिए धन संपदा में असमानता तो है ही है, अवसर में भी असमानता है और शक्ति में भी असमानता है। नागरिकता में असमानता नहीं है, देश की नज़र में सभी नागरिक बराबर है, सभी को वोट देने का अधिकार है, कानून के समक्ष सभी कोई क्या है, समान है, ठीक है। तो नागरिकता में असमानता नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारतीय समाज में न्याय का संबंध था, तो न्याय का संबंध धर्म से था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि, कि न्याय का मतलब क्या है? तो न्याय का मतलब है व्यक्तियों को उसका वाजिब हिस्सा देना, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि जीवन का अधिकार किस तरह का अधिकार है? तो जीवन का अधिकार प्राकृतिक अधिकार है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्राकृतिक अधिकार की सुरक्षा करना किसका दायित्व है? तो ये राज्य का दायित्व है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा राज्य का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अधिकार के वैधानिक सिद्धांत के अनुसार अधिकार किसकी उपज है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा अड़तीस का ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा कानून का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति के द्वारा घर में टेलीफोन लगवाने के लिए आवेदन दिया गया, दो माह बीत जाने पर भी घर में टेलीफोन नहीं लगा, व्यक्ति देरी का कारण जानने के लिए किस अधिकार का प्रयोग करेगा? तो कारण जानने के लिए तो सूचना उसको मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये सूचना के अधिकार का प्रयोग करेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार किसको है? तो ये संसद को है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि नागरिकता खत्म हो सकती है, तो नागरिकता कब खत्म हो सकती है? जब किसी भी व्यक्ति पर देशद्रोह का अपराध सिद्ध हो जाता है तब उस व्यक्ति की नागरिकता खत्म हो सकती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, देशद्रोह का अपराध सिद्ध होने पर। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि कितने वर्षों तक लगातार देश से बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो ये सात वर्षों तक अगर कोई भी व्यक्ति देश से सात वर्षों तक लगातार बाहर रहता है तो उसकी नागरिकता समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि साम्राज्यों के पतन में कौन मुख्य जिम्मेवार है? तो ये आपका राष्ट्रवाद मुख्य जिम्मेवार है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि एक संस्कृति एक राज्य के विचार से क्या परिणाम निकले? तो इसे आपका राज्य की सीमाओं में बदलाव आया, साथ ही साथ बहुत बड़ी जनसंख्या का विस्थापन हुआ, साथ ही साथ सांप्रदायिक हिंसा भी हुई। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, ये सभी परिणाम निकले, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि धर्म सापेक्षवाद में, तो धर्म सापेक्षवाद में क्या होता है, धर्म और राजनीति जुड़ा होता है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि समान नागरिक संहिता की कामना करता है, तो ये आपका धर्म निरपेक्ष राज्य की कामना करता है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि नास्तिकवाद का किसने समर्थन किया? तो ये आपका प्रोधो ने समर्थन किया था, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि शीत युद्ध है, तो शीत युद्ध क्या था? ये आपका वार के युद्ध था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। वार युद्ध का मतलब हुआ स्पीच वार। देखिए शीत युद्ध कोई भी ठंडा में लड़ा गया युद्ध नहीं था, ये मत समझिएगा। शीत युद्ध सिर्फ आपका भाषण के द्वारा लड़ाया जाता था। देखिए शीत युद्ध में क्या हुआ था, दुनिया दो गुट में बढ़ गई थी, एक तरफ आपका था सोवियत संघ का पार्टी और एक तरफ था अमेरिका का पार्टी, ठीक है। इन दोनों में लगता था अब युद्ध हो जाएगा, अब युद्ध हो जाएगा, लेकिन युद्ध नहीं होता था। आप लोग क्लास ट्वेल्व के जब Political Science को पढ़िएगा तो उसमें आपका पहला चैप्टर ये है शीत युद्ध का दौर, वहाँ पर मैं डिटेल से पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसमें ज़्यादा डिटेल से हम लोग यहाँ पे डिस्कस नहीं करते हैं। शीत युद्ध आपका क्या था, वार युद्ध था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि न्यूयॉर्क स्थित विश्व व्यापार केंद्र को आतंकवादियों ने कब ध्वस्त किया था? तो ये आपका ग्यारह सितंबर 2001 को, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में चिपको आंदोलन का जन्म हुआ, तो ये आपका वन क्षेत्र को बचाने हेतु हुआ था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और चिपको आंदोलन का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो आज रखिएगा सुंदरलाल बहुगुणा जोशी ने इसका प्रतिनिधित्व किया था, ठीक है। तो ये आपका मैंने टॉप पचास जो वीवीआई क्वेश्चन था वो मैंने आप सभी को बता दिया। अभी और भी सब्जेक्ट का अपलोड किया जाएगा और पहले भी अपलोड किया जा चुका है। तो सभी का हिस्ट्री का प्लेलिस्ट बना हुआ है, Political Science का प्लेलिस्ट बना हुआ है, जियोग्राफी का प्लेलिस्ट बना हुआ है।